हाटपीपल्या पुलिस को रविवार सोमवार के दरमियानी रात एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। चोरी का सामान लेकर जा रहे कंजरों का पीछा कर i10 Hyundai car और उसमें रखा इकॉम एक्सप्रेस कंपनी के 9 बोरे जब्त कर लगभग 8 लाख रुपए कीमत का सामान जब्त किया है। पुलिस के अनुसार ये सामान ऑनलाइन डिलीवरी का था, जिसे कंजर द्वारा ट्रक कटिंग कर उतारा गया और रात्रि में अपने ठिकाने धानी घाटी ले जाया गया। पकड़ी गई हुंडई कार रमेश पिता नत्थु कंजर निवासी धानी घाटी के नाम पर पंजीबद्ध है, जिसकी कीमत अनुमानित 5 लाख रुपए और पकड़े गए सामान की कीमत 3 लाख रुपए। आरोपी पुलिस को चकमा देकर फरार हो गए हैं, जिनकी सरगर्मी से पुलिस तलाश कर रही है। bagli से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
देखिए, पुलिस अधीक्षक महोदय जिला देवास द्वारा आपराधिक तत्वों पर लगातार कार्रवाई कर उनके विरुद्ध अपराध नियंत्रण की चेष्टा के लिए सतत निर्देश दिए जा रहे हैं। इसी के परिणाम स्वरूप लगातार कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। इसी दौरान कल रात को हमें मुखबिर से सूचना मिली कि एक कार हुंडई में कुछ सामान लेकर तेज गति से जा रहे हैं। आरक्षक जीवन मालवी कर्नावत को सूचना प्राप्त हुई। सूचना के आधार पर आरक्षक जीवन मालवी ने कार क्रमांक MP 41 CB 0343 का पीछा किया और जब उसे ये पुष्टि हो गई कि इसमें कुछ ऐसा संदिग्ध माल है तो उसने मुझे भी अवगत कराया। तत्काल हमने रात में घेराबंदी करके इस कार को ग्राम चासी और रैली के बीच में पकड़ लिया। चूँकि बदमाशों का लगातार तीन तरफ से पीछा हो रहा था तो वो अंधेरे और उनकी गाड़ी जहां फंसी मौके का फ़ायदा उठाकर भाग पाने में सफल हो गए। इस मामले में हुंडई कार को जब्त कर लिया है। साथ ही जब इस गाड़ी की तलाशी ली गई तो इस कार में 09 बोरे ईकॉम एक्सप्रेस संभवतः कुरियर कंपनी है उसके पैक मिले। जब इन बोरों को हमने ऊपर से चेक किया तो इसमें अलग अलग थैली पैकेट्स वगैरह मिले हैं, जिससे प्रतीत हो रहा है कि ये ऑनलाइन कुरियर डिलीवरी का माल है और अलग अलग छोटे छोटे पैकेट्स हैं इसमें। इसमें 4 बोरे हमारे पास में पूरे प्लास्टिक टैग से बंद हैं और 5 बोरे बम्बईया रस्सी से बंद पाए गए। पूरे माल को और इस कार को थाने लाकर हमने जब्त कर लिया है और अज्ञात आरोपियों के विरुद्ध अपराध 41(1)(4) CrPC 102 CrPC / 379 IPC का पंजीबद्ध कर लिया है। और ये जो कार पकड़ी गई है ये कार रमेश पिता नाथू कंजर निवासी धानी घाटी के नाम पर रजिस्टर्ड है। अब हम संदिग्ध कार के आरोपी की तलाश की जा रही है, गाड़ी मालिक से भी पूछताछ की जा रही है और दूसरी ओर ईकॉम एक्सप्रेस से संपर्क कर इस माल के विषय में जानकारी लेने का प्रयास किया जा रहा है।
हमारे इस संपूर्ण कार्रवाई में sub inspector Radheshyam Dangi, ASI Ramcharan Porwal और प्रधान आरक्षक श्याम सुंदर दीक्षित, आरक्षक घनश्याम राजेश चौधरी, आरक्षक।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।